पेश किया। चुनावी साल को देखते हुए जिसकी उम्मीद थी हुआ वही। Modi सरकार ने अंतरिम Budget में सैलरीड क्लास, पेंशनर्स, किसानों, महिलाओं को बड़ा तोहफा दिया। पूरी रिपोर्ट देखिए। तो आपको बताएं, गाय और किसानों के लिए भी ये Budget काफी खास रहा है। चुनावी माहौल को देखते हुए इस Budget में महिलाओं को Maternity Leave भी दी गई है। और आज Budget पेश हुआ है जिसमें कि इस Budget में सरकार ने पिटारा खोला है। मध्यम वर्गीय परिवार हो या किसान हो, Middle CLass को छप्पर फाड़ राहत मिली है। किसानों को 500 रुपए प्रति महीने का तोहफा मिला है। महिलाओं के लिए भी विशेष रूप से इस Budget में गौवंश के लिए पहली बार, जी हां, पहली बार गौवंश के लिए राष्ट्रीय कामधेनु एक थीम लाई गई है। सरकार ने Budget का पिटारा खोला है और निश्चित तौर पर इस Budget में सबके लिए कुछ ना कुछ। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे ब्यूरो चीफ वीरेंद्र सिंह जुड़ गए हमारे साथ। वीरेंद्र जी, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि जब Budget पेश किया गया, Budget के बाद क्या कहेंगे, ये Budget कैसा रहा, कितना संतुलित रहा?
बिल्कुल देखिए, अंतरिम Budget है, लेकिन इस Budget को लेकर उत्साह का माहौल है, चाहे शेयर बाजार हो, चाहे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ हो। लोगों को लगता है कि इस बार सरकार ने उनके दिल की बात सुनी है। जो मन की बात करते थे अब वो दिल की बात सुनने लगे हैं, तो निश्चित ही बाजार में उत्साह आया है। किसानों के लिए इस Budget में है, इस Budget में गरीबी पर प्रहार किया गया है, इस Budget के माध्यम से नई तमाम सारी योजनाओं को लॉन्च किया गया है। तो हमारे साथ इस समय BJP के एमएलसी हैं यशवंत सिंह जी, और यहाँ बहुत सारे लोग खड़े हैं राजनीति से जुड़े हुए, राजनीति से। यशवंत सिंह जी, जो आज Budget आया है, किसान को 6000 रुपया साल में देने जा रही है आपकी सरकार, जो नौकरी पेशा है उनको भी राहत दी है, तो ये एकदम आखिरी में चुनावी वक्त में आपने दिया, ऐसा क्यों?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो भारत की सरकार ने Budget पेश किया है, सभी वर्गों में और सभी तरफ, चारों तरफ इसकी प्रशंसा हो रही है। वैसे भी जब से सरकार आई तब से किसानों के बारे में तो जितनी चिंता किया और जितना विकास के लिए अपना मत बहाया, शायद किसी सरकार ने अब तक नहीं किया था। और सच्चाई भी है ये, आप अभी जो बोल रहे थे कि मन की बात Modi जी करते थे लोगों से, तो जो छोटे किसान और छोटे व्यवसायी थे वो <clears throat> Budget की मार से पीड़ित थे। और जब आदमी देश में इसीलिए बात करता है और संपर्क करता है, लोगों से वार्ता करता है कि उनकी कठिनाइयाँ क्या हैं, ये महसूस हुई, तो उसका समावेश किया, समाधान किया इस Budget ने। और यह Budget बताता है कि हम दुनिया में हिंदुस्तान को कैसे ताकतवर बनाना चाहते हैं। जब आम आदमी मजबूत होगा हिंदुस्तान का, तभी हिंदुस्तान दुनिया में सबसे ताकतवर होगा। अब तक कुछ घरानों के लिए Budget हुआ करता था, लेकिन ये Budget साबित करता है कि यह सरकार पूरी तौर पर हर वर्ग और हर व्यक्ति को मजबूत बनाना चाहती है, उसकी कठिनाइयों को खत्म करना चाहती है।
अच्छा, एक चीज मैं बताऊं कि किसानों के लिए एक सरकार कह रही बहुत कुछ हुआ है। किसानों की पार्टी है राष्ट्रीय लोकदल, उसके नेता हैं आरपी सिंह। आरपी सिंह, बताइए कितना किसानों के लिए Budget लाभदायक है?
देखिए, ये सरकार जब से आई है तब से एक हर दिन एक नया झूठ बोलती है। किसानों के साथ एक बार फिर सरकार ने धोखा देने का काम किया है, छलावा किया। जिस तरीके से किसानों की ऋण माफी योजना का अब तक कंटिन्यू है, समाधान नहीं हो पाया। ये सरकार क्या करेगी, क्या कहती है?
नहीं, छह हजार तो देने जा रहे हो, सीधा खाते में देंगे।
अब दे तो पंद्रह लाख रहे थे, वो भी लोग आज इंतजार कर रहे हैं। कहने से, जबान से कुछ कहने से अगर होता है, ये अंतरिम Budget चुनावी Budget है, ये सरकार की चला चली की बेला है। सरकार लगातार भारत की जनता को धोखा दे रही है। आप देखिए, आयुष्मान योजना, सॉइल हेल्थ कार्ड में, फसल बीमा योजना में और उसमें सौभाग्य में इतना भारी भरकम घोटाला किया है सरकार ने। ये जब सरकार जाएगी, जांच होगी तो सामने आ जाएगा। ये सरकार देश के किसानों को स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश लागू कराने का वादा करके आई थी, आज भी किसान इंतजार कर रहे हैं। आप देखिए, किसी को आलू का किसान, गन्ना का किसान, धान का किसान, गेहूं का किसान, किसी को एमएसपी मिला हो। पूरे देश में किसानों में निराशाजनक माहौल है और किसानों से डरी हुई है सरकार, जिसने पाँच साल किसानों पर लाठी चलाई। अब जब चुनाव आया है तो फिर से किसान की याद आई। इस देश का किसान जान चुका है कि भाजपा की नीतियां कारपोरेट घरानों को पा, पालने और पोसने के लिए हैं। उत्तर प्रदेश का ही नहीं, देश का किसान भारतीय जनता पार्टी को नेस्ता नाबूद कर देगा और इसी चुनाव में आपको ये दिखाई पड़ेगा।
तो लखनऊ में देखिए, ये राजनीतिक दलों की अलग अलग प्रतिक्रिया है, लेकिन इतना साफ है कि उत्तर प्रदेश से देश की राजनीति तय होती है और उत्तर प्रदेश का किसान अगर इन योजनाओं पर मुहर लगाएगा तो निश्चित ही Modi सरकार की जो योजना होगी वो सफल मानी जाएगी और राजनीति की दिशा तय करेगी।
जी वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
जिस प्रकार से आपने बात की है, निश्चित तौर पर काफी कुछ क्लियर रहा है। हमारे ब्यूरो चीफ मौजूद थे लखनऊ से और इसी के साथ हमारे तीन सहयोगी अलग अलग जगहों से जुड़ रहे हैं हमारे साथ। नरेंद्र जुड़ रहे हैं।